आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि गमले में लगे हुए नींबू के पौधे से हम ज़्यादा से ज़्यादा नींबू किस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा नींबू पाने के लिए हमको अपने पौधे को सबसे पहले तैयार करना होगा। तो पौधे को तैयार हम कैसे करेंगे, आइए इस वीडियो में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Indian beauty garden YouTube channel पर। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानेंगे आगे। जिन लोगों ने नींबू के पौधे अपने घर पर ज़मीन में या फिर गमलों में लगाए हुए हैं और उन पौधों पर सर्दियों के मौसम में फूल फल कम आ रहे हैं या फिर फूल भरपूर आ जाते हैं लेकिन फल बनने से पहले ही वो झड़ जाते हैं, तो दोस्तों अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आपके पौधे से फूल बिल्कुल भी नहीं झड़ेंगे और फल भी आपके पौधे पर भरपूर आने लगेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं उन लोगों को बता दूं जिन लोगों के पौधों से फूल झड़ रहे हैं। तो देखिए, नींबू के पौधे से फूलों का गिरना या फिर पत्तियां पीली पड़कर गिरना, तो इसका मुख्य कारण होता है हम अपने नींबू के पौधे में सर्दियों के मौसम में पानी की नमी रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि हम अपने नींबू के पौधे में सर्दियों के मौसम में पानी की नमी रखते हैं तो नींबू के पौधे पर सबसे पहले यही समस्या आती है कि नींबू के पौधे से फूल गिरने लगते हैं और पत्तियां पीली पड़कर गिरने लगती हैं। तो दोस्तों इस समस्या को नींबू के पौधे से दूर करने के लिए मैं आपको एक ऐसा बेहतर उपाय बताने वाला हूं जिसके बाद में आपके नींबू के पौधे पर यह समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक काम करना होगा, अपने एक नींबू के पौधे के लिए 200 ग्राम गोबर की खाद लेनी है और इसके अलावा आधा लीटर पानी लेना है। उसके बाद में हम उस 200 ग्राम खाद को उस पानी में डाल देंगे। पानी में लगभग 20 मिनट के लिए हम उस गोबर की खाद को ऐसे ही छोड़ देंगे। जब 20 मिनट के बाद में गोबर की खाद उस पानी में अच्छे तरीके से गलकर तैयार हो जाएगी, फिर हम उसे अपने नींबू के पौधे में इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों ऐसा करने से होगा क्या, जो लोग कहते हैं हमारे नींबू के पौधे से पत्तियां पीली पड़कर गिरने लगी हैं या फिर फूल गिर रहे हैं, फूल और पत्तियां नींबू के पौधे से नाइट्रोजन की कमी के कारण गिरने लगती हैं और वो नाइट्रोजन की कमी पौधे में जब होती है जब हम अपने नींबू के पौधे में पानी की नमी रखते हैं। तो दोस्तों ऐसा उन लोगों को कर देना है जिन लोगों के नींबू के पौधे पर यह समस्या बन रही है।
जी हाँ दोस्तों, इस खाद के इस्तेमाल के बाद में आपके नींबू के पौधे में मूल्य पोषक तत्वों की कमी भी पूरी हो जाएगी और आपके नींबू के पौधे से ये समस्या भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ये समस्या दूर करने का उपाय तो मैंने आपको बता ही दिया है और अब हम बात करेंगे ऐसी दो चीज़ों के बारे में जो दो चीज़ें आपके नींबू के पौधे में किसी भी तरह की कमी नहीं रहने देंगी। जी हाँ दोस्तों, तो देखिए उसमें से पहली चीज़ ये आती है, इसे हम बोलते हैं water soluble calcium nitrate fertiliser. तो दोस्तों इसका काम क्या होता है, मान लीजिए अगर हम अपने नींबू के पौधे में इसे एक बार इस्तेमाल करते हैं महीने में, तो महीने में एक बार भी इस्तेमाल करने के बाद में हमारे नींबू के पौधे में फूलों की और फलों की बिल्कुल भी कमी नहीं रहती है। जी हाँ दोस्तों, नींबू का पौधा इसे इस्तेमाल करने के बाद में भरपूर फूल और फल देने लगता है। तो अब जान लीजिए इसे हमको कैसे इस्तेमाल करना है। देखिए, हमको अपने नींबू के एक पौधे के लिए छः से सात दाने ले लेने हैं और आधा लीटर पानी में डाल लेने हैं। ऐसा करने के बाद में ये हमको अच्छे तरीके से घोल देना है। जब ये घुलकर तैयार हो जाए फिर हम इसे अपने नींबू के पौधे में इस्तेमाल कर देंगे। अब दोस्तों हमारा ये water soluble calcium nitrate fertiliser घुलकर पूरे तरीके से तैयार हो चुका है और अब हम इसे अपने नींबू के पौधे में इस्तेमाल कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपने नींबू के पौधे की गुड़ाई भी कर ली है और इसमें ये fertilizer भी डाल दिया है। आइए अब हम जानेंगे उस दूसरी चीज़ के बारे में कि आखिर में वो दूसरी चीज़ कौन सी है। तो देखिए सामने आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिया हुआ है प्रो किसान पाउडर। दोस्तों इस प्रो किसान पाउडर को हम अपने नींबू के पौधे में दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो हम इसे घोल कर डाल सकते हैं और दूसरे तरीके से हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं इसे घोल कर डालने से और स्प्रे करने से होता क्या है। तो देखिए अगर हम इसका स्प्रे करते हैं अपने नींबू के पौधे पर तो उससे फलों का साइज बढ़ता है और फल बहुत ही स्वादिष्ट आते हैं। इसके अलावा अगर हम इसे अपने नींबू के पौधे में घोल कर डालते हैं तो नींबू के पौधे की ग्रोथ तेज़ी से बढ़ती है और नींबू के पौधे में किसी भी तरह की बीमारी नहीं लगती है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दी हैं वो दोनों चीज़ें जिनके इस्तेमाल से हमारे नींबू के पौधों में किसी भी तरह की समस्या नहीं रहती। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को मेरा यह तरीका ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें वीडियो कैसी लगी। आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। मैं आपसे फिर मिलूँगा किसी नई वीडियो में। Thank you.